जम्मू कश्मीर के पुलवामा में आतंकियों ने फिर कायराना हरकत दिखाते हुए एक बड़ी साजिश को अंजाम दिया है। इन आतंकियों ने सी आर पी एफ की गाड़ी को अपना निशाना बनाया था। उरी के बाद ये सबसे बड़ा आतंकी हमला है, लेकिन आतंकियों द्वारा इस कायरतापूर्ण घटना को अंजाम देने के बाद कांग्रेसी नेता रणदीप सुरजेवाला एक बेकार सा बयान देते हैं। रणदीप सुरजेवाला ने ट्वीट करके सेना के शहीद अठारह बहादुरों को श्रद्धांजलि तो दी, इसके अलावा उन्होंने दुख की इस घड़ी में घटिया बयान देते हुए कहा कि इस मोदी सरकार के पिछले पांच वर्षों में यह अठारहवां आतंकी हमला है। छप्पन इंच की छाती कब जवाब देगी? आप खुद ही देख लीजिए उनका ये वीडियो।
मोदी सरकार में ये सत्रहवां बड़ा उग्रवादी हमला है पिछले पांच साल में, और न जाने कितने और छोटे और बड़े हमले मोदी सरकार की नाक के नीचे आए दिन हमारे सैनिकों, हमारे जवानों के ऊपर होते हैं।
इससे पहले भी वह अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में संसद हमले के मुख्य आरोपी अफजल गुरु जैसे आतंकवादी को अफजल गुरुजी कहते हुए दिखे थे।
का हमारा विश्वास अटूट ना होता तो फिर अफजल गुरु जी को हम पूरी न्याय प्रणाली के अनुरूप।
वहीं नवजोत सिंह सिद्धू भी इसमें पीछे नहीं रहे। सिद्धू का पाकिस्तान प्रेम अक्सर सामने आता रहता है। इस बार भी सिद्धू ने पुलवामा हमले को लेकर पाकिस्तान का बचाव किया। पत्रकारों द्वारा पूछने पर सिद्धू ने कहा कि वो इसकी कड़ी निंदा करते हैं, लेकिन आतंकवाद का कोई धर्म, कोई देश नहीं होता है।
ਆਤੰਕਵਾਦ ਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਮਜ਼ਹਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਦੇਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ।
लेकिन जब पाकिस्तान पोषित आतंकवादी संगठन जैश ए मोहम्मद इस आतंकी हमले की जिम्मेदारी ले रहा है, उसके बाद आपके ऐसे बयान तो इसी तरफ इशारा कर रहे हैं कि आप इनडायरेक्टली पाकिस्तान के बचाव में हैं। आपको बता दें कि पाकिस्तान से दोस्ती रिश्ता रखने के वकालत करने वाले सिद्धू जनरल बाजवा से गले भी मिल चुके हैं। पाक के प्रधानमंत्री इमरान खान के शपथ ग्रहण समारोह में भी शामिल हुए थे। अक्सर भारत के खिलाफ जहरीले बयान देने वाले जनरल बाजवा से गले मिलने का सिद्धू कई बार बचाव कर चुके हैं। ऐसे में सिद्धू के ताजा बयान को लेकर सोशल मीडिया पर लोगों ने उन्हें खूब खरी खोटी सुनाई है। ये बयानबाजी यहीं नहीं रुकी। इसके बाद कांग्रेस के स्पोक पर्सन देवाशीष ट्वीट करते हुए कहते हैं कि मेरे पास जम्मू के साथी से कुछ मैसेज आए थे। पहले आप उनके साथी के ये मैसेज देख लीजिए।
और कहा कि उसके बाद ये घटना सामने आ गई। इन मैसेज को देखकर ये कहीं से नहीं लग रहा कि इनको जम्मू से भेजा गया है या ये जम्मू के किसी शख्स द्वारा इनके पास आए थे। ऐसे मैसेज तो कोई भी किसी के पास बैठकर भी कर सकता है। इसके दम पर आप प्रधानमंत्री के ऊपर सवाल उठा रहे हैं और लोगों के मन में देश की सरकार के खिलाफ एक शक पैदा कर रहे हैं। इतने संवेदनशील मुद्दे पर घटिया राजनीति कर रहे हैं। इन बयानों से ऐसे में साफ होता है कि इन नेताओं को देश की सुरक्षा या स्वाभिमान की जरा भी चिंता नहीं है। सत्ता पाने के लिए नेता किसी भी स्तर तक नीचे गिर सकते हैं। दर्द की इस घड़ी में जब देश के सभी राजनीतिक दलों को एक साथ इस आत्मघाती हमले के खिलाफ आवाज बुलंद करना चाहिए था, जब शहीद जवानों के परिवार के साथ खड़ा होना चाहिए था, तब राजनीतिक बयान देकर पार्टी के ये लोग अपना असली चेहरा दिखा रहे हैं।